जे जवान सैनिक सक्थी आप सैनिकों की सक्थी है ये जो 2015 से लेके आज तक लगातार वन रैंक वन पैंशन के आंदोरन को जीवित रखा है जवान सैनिकों की भीड जिनोंने साफ करके बताया कि आखिर क्यों पैंशन रिविजन को डिले किया जा रहा है पूरा काला चिठा यहाँ पर आप देख सकते हैं सुदेश गोईची ने खोल कर रख दिया है मोधी सरकार का पूरी वीडियो जरूर देखिए नहीं तो कल हमें वन रेंकमेंट पैंशन जरूर मिलेगा मोधी सरकार जितना भी जोर लगा लें सैनिक हार मानने वाले नहीं हैं यह वो सैनिक हैं जो नीसवार्वाव से बोर्डर पे गोलिया खाने को सीनातान के खड़े रहते हैं और यह घट्या सरकार ने जुल्मी सरकार ने 2015 से इन अपने देश के गोरव जो देश का मान हैं देश का गोरव हैं इनको अपने असली हक के लिए वन रैक वन पेंशन के लिए सडकों पे बैठने पे मजबूर कर रखा हैं और इतना ही नहीं इस जुल्मी सरकार ने बहुत अत्याचार किये सैनिकों के उपर तेन बार जंतरमंतर पे लाठियां बर्साई हैं सैनिकों के उपर हमारे जर्नल की पकड़ी को पुलिस वालों ने पकड़के धक्के मारे हमारी विद्वा भेनों को घशिता गया हम वो चीज कभी भूल नहीं सकते जब तक जिन्दा रहेंगे जो इस सरकार ने हमें गाव द जो हमारी विद्वा भेनों को धक्के मारे उनको घशिता गया ठाने में रखा कभी मंदिर मार ठाने में तो कभी पार्लियमेंट ठाने में उस चीज को हम आखिन सास तक याद रखेंगे लेकिन मोदी सरकार याद रहे कुर्सी हमेशे आपको मिलने वाली नहीं है आप यह न आपको नहीं गएन को दूसरी शरकारों में देना होगा क्योंकि सेली खार मनने वाला नहीं है इतने हड अचीज को सामना किया यह बाइवन बेढ रहा हमारे वहन बेठें अपनी जान को दाओं तो के लिए इवाने सरकार की हर जगा ठोकरे खाने को मजबूर कर रखता है सरकार ने हमारे रिजर्विस्ट सैनिक है जो आपको बताना चाहूंगी जो हमारे सीवल के भाई आखड़ेों के सुन रहे हैं जो हमारे रिजर्विस्ट सैनिक हैं जिना में 62 की लड़ाई लड़ी, 63 की लड़ाई लड़ी और 71 की लड़ाई लड़ी लेकिन आज की तारिख में उनको सिर्फ 9,810 उर्वे पेंसन मिल रही है 9,810 उर्वे में क्या एक देश का सैनिक गुजारा कर सकता है मैं हमारी जो महिला राष्टरबटी बनी है, उन से अनुरोध करते हूँ क्योंकि हम 2015 से सभी राष्टरबटीज अनुरोध कर चुके हमारी बात किसी में नहीं सुनी तो मैं अपील करते हूँ और यह तो एक महिला होने के नाते साइध हमारी अपील उनके दिलों तक पहुँँचे उनके कानों तक पहुँचे और कि आप तिनों सेनाum की सॐप्रीन क्माइंडर हैं तो आपके अपने जो जैनिक हैं जोंको कम से कब उनका हक दे जो रिजर्वी सैनिक हैं उनको कं से कम एक सिपाई रैंक के बराबर पैंशन दी जानी चाहिए और उनका मान संबांद करना चाहिए सरकार ने जो जुलम के हुआ हमें हमेशा याद रहेंगे लेकिन अभी एक चिंता की बात ये है जो सैनिक ने ये तो लड़ी रहे हैं वन रैंक वन पैंशन के लिए लेकिन मोदी सरकार जो अगनी पजियोजना लाई है उसमें साफ साफ बता दिया है कि नो रैंक नो पैंशन वो हमारी भागतिये फोजों को खतम करना चाहती है अगर ये वन जो अगनी पधियोजना लागू हो गई तो धीरे धीरे करके आने वाले समय में हमारी भारते फोजों की संख्या 3 लाख रह जाएगी आने वाले 10-15 सालों में क्योंकि ये जान बूज के फोजों को कमजोर करना चाहते हैं ये इस देश का बला नहीं चाहते जो आज कुर्शी पे बैठे हैं अगर इस देश की फोजे कमजोर हो जाती है वो देश को गुलाम होने से कोई रोक नहीं सकता हमारी बैट्रिंग फोजे हैं अगर उनको लुआप हो चाहिए तो उसी में सुधार करना था उनको अगर हमारा सुवेदार 30-30 साल में रिटार होता है तो उसको 25 साल में रिटार कर देते हमारा हावलदार 24 साल में रिटार होता है उसको 20 में रिटार कर देते उसी में सरसोदन कर सकते थे लेकिन ऐसा नहीं इन्होंने अगनी वीर बनाना चाहते हैं और इनके मंत्री साफ साफ बोल चुके हैं जो अगनी वीर आएंगे वो BJP ओफिस के आगे डूटी करेंगे गार की डूटी करेंगे इन घट्या लोगों की सोच सारा देश वाक्सी सुन रहा है देख रहा है लेकिन उसके बाद भी चुप है इनके सोच देखिए ये एक तरफ तो सहरीकों के नाम पर वोट मांगते हैं कुर्सी वेवेटते हैं और इनकी सोच इनकी दिल की आवाज कहते हैं कि जो अगनी वीर आएंगे उनको हम BJP ओफिस के बाहर गार्ड के नोख री देंगे ऐसी गट्या सोच के लोग कभी देश का भला सोच सकते हैं ये सबसे बड़े गद्दार हैं जो आप देश की पुर्सी बेवेटे हैं सबसे बड़े देश के गद्दार हैं और धोंग करते हैं ये तिरंगा हाथ में लेके हम सब से बड़े देश राष्टर हिपकी बात करते हैं इस जिनों है नागपुर में पचास सालों तक तिरंगा नहीं भैराया और इनके जो बोहन भागत वह एक दिन कहते हैं और तिरंगा तो राष्ट हमारा जो इनका आरेसस का जंडा है भगमा जंडा कहते हैं कि उसको हम त आरेसस के लोग हम देश को अपड़े काबू में करेंगे तो हम इस बविए को बिल्कुल मंझूर नहीं करेंगे और one rank one pension हमारे सैनिकों का हक है आज नहीं तो कल हुआ हमें जरूर मिलेगा और जब तक हमारी सांस में सांस है हम इसके दिए लड़ते रहेंगे लड़ेंगे और जितेंगे जे जवान जे जवान याद रहे सरकारों को फोज है तो देश है और देश से बढ़कर कुछ भी नहीं इसलिए हमारी फोजों को कमजोर करने के भूल ना करे सरकार हमारी फोजे हमेशा नमबर वन पे थी हैं और रहेंगी जै भार